दोस्तों कैसे हो आप सभी। आज के इस video में हम बात करने वाले हैं रूट के जोड़, घटाव, गुणा और भाग के बारे में। आपने बहुत बार हमसे पूछा था कि सर ये अंडर रूट वाली संख्याओं को कैसे जोड़ा जाए, घटाया जाए, गुणा और भाग किया जाए। तो आज इस चारों कॉन्सेप्ट के बारे में हम बात करेंगे, अंडर रूट का जोड़, घटाव, गुणा और भाग। तो सबसे पहले आप क्या कर दीजिए, video को कर दीजिए लाइक और चैनल पे नया तो चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब, क्योंकि हम ऐसे ही बेसिक वीडियोस आपके लिए लाते रहते हैं। तो चलिए यहाँ पर सबसे पहला कॉन्सेप्ट सीखते हैं। यहाँ पर सबसे पहला कॉन्सेप्ट सीखते हैं रूट का जोड़, कि अंडर रूट वाली संख्याओं को कैसे जोड़ा जाए। यहाँ पर हमें जोड़ना है रूट तीन प्लस रूट तीन। तो आपको ये ध्यान रखना है कि जो सेम रूट वाली संख्या होंगी वो ही जुड़ेगी। जैसे ये अंडर रूट में तीन है और यहाँ पर भी सेम अंडर रूट में तीन ही है, मतलब ये सेम रूट वाली संख्याएं हैं, मतलब रूट में समान संख्याएं हैं। तो ऐसे में इनको जोड़ा जा सकता है, लेकिन कैसे? तीन और तीन को करके छः नहीं करेंगे, ऐसे नहीं जोड़ा जाता। इनको जोड़ने का एक तरीका होता है कि इस रूट तीन के आगे कुछ भी नहीं है तो हम एक मान सकते हैं, सबका मालिक एक। इस रूट तीन के आगे भी कुछ नहीं है तो एक। तो ऐसे में आप करोगे क्या कि एक और एक, यानी जो आगे की संख्याएं हैं सिर्फ वो ही जुड़ेगी। एक और एक मिलके हो जाएगा दो, और रूट तीन यहाँ भी है, रूट तीन यहाँ भी है, कॉमन है दोनों में, तो रूट तीन हम कॉमन लिख देंगे। यानी एक बार रूट तीन और एक बार रूट तीन, इनको जोड़ोगे तो हो जाएगा दो बार रूट तीन, दो रूट तीन, है ना। उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आ रहा होगा। सिर्फ आगे के नंबर जुड़ते हैं, बाकी जो सेम रूट होता है वो तो कॉमन चला जाता है। अब यहाँ देख लो, ये तो बड़ी अच्छे से समझ में आ जाएगा कि आगे की संख्याएं जुड़ती है तो दो और चार जुड़ के हो जाएगा कितना, छः, और रूट पाँच और रूट पाँच तो दोनों में कॉमन है, तो ये रूट पाँच तो रहेगा ही। मतलब दो रूट पाँच में चार रूट पाँच जोड़ोगे तो हो जाएगा छः रूट पाँच। समझे? आगे के जो मेन नंबर्स हैं वो जुड़ते हैं, और जो रूट कॉमन होता है, जो सेम सेम रूट होते हैं, वो तो बाहर लिखा जाता है कॉमन ही। चलिए अब एक और सवाल देखते हैं। यहाँ पर दो रूट तीन में जोड़ना है हमें पाँच रूट सात। तो यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि रूट वाली संख्याएं सेम नहीं हैं, इसका मतलब ये जुड़ने वाला तो नहीं है, यानी आपको आगे के नंबर आप यहाँ जोड़ नहीं सकते आप, क्योंकि रूट ही सेम नहीं है। तो कॉमन क्या करोगे आप, कुछ नहीं कर पाओगे कॉमन। तो इसका मतलब इसका आंसर जो है यही हो जाएगा, दो रूट तीन, दो रूट तीन प्लस पाँच रूट सात, पाँच रूट सात। ये इसलिए नहीं जुड़ पाए क्योंकि ये दोनों में जो सेम रूट होता है ना वो कॉमन नहीं है। अगर यहाँ रूट तीन है और यहाँ रूट सात है तो कुछ भी कॉमन नहीं गया ना। यहाँ पे देखो सभी चीज़ें कॉमन थी, इसलिए वो जुड़ गए थे। इसका आंसर यही आएगा क्योंकि यहाँ पे कुछ भी कॉमन नहीं है। तो उम्मीद करता हूँ आप रूट का जोड़ सीख गए हो। चलिए अब बात करते हैं रूट के घटाव के बारे में। दोस्तों अब बात करते हैं रूट के घटाव के बारे में। रूट के घटाव में भी यही रूल फॉलो होगा कि सेम रूट अगर होंगे, सेम रूट में संख्याएं होंगी तो उन्हें घटाया जा सकता है, अदरवाइज यहाँ पर कोई भी ऐसा कॉन्सेप्ट जन्म नहीं लेगा। चलिए आप प्रैक्टिस करते हैं इस चीज़ की।
रूट दो और रूट दो, ये दोनों संख्याएं सेम रूट की हैं, मतलब ये भी रूट दो है और ये भी रूट दो है, तो सेम संख्याएं तो आपस में कट कर जीरो हो जाती हैं, ये आपको पता है। तो रूट दो में से रूट दो चला जाएगा तो क्या बचेगा दोस्तों, जीरो बचेगा। ये बिल्कुल उसी टाइप से है कि अगर x में से x घटा दोगे तो क्या बचेगा, जीरो। यानी सेम नंबर देख के तो कोई बच्चा भी बता देगा कि सेम नंबर है तो भाई जीरो ही बचेगा। अब चलिए दूसरे नंबर्स पे ट्राई करते हैं। चार रूट पाँच में से घटाना है दो रूट पाँच, तो कितने रूट पाँच बच जाएंगे? यहाँ थे चार रूट पाँच, जिसमें से चले गए दो रूट पाँच, तो बचेंगे दोस्तों दो रूट पाँच। कैसे बचाइए देखिए, मैंने आपको बताया था कि सेम अगर roots हों तो उनको घटाया जा सकता है, उनको जोड़ा भी जा सकता है। तो देखिए यहाँ घटाव का चिन्ह था तो घटाएंगे कैसे, आगे के जो नंबर है उनको घटा लिया जाए, मतलब चार में से दो गए तो कितना बचा दो, और यहाँ पे भी रूट पाँच था और यहाँ पे भी रूट पाँच, जो कि दोनों संख्याओं में कॉमन था, तो कॉमन नंबर को बाहर लिख देते हैं। तो इस तरीके से इसको घटाया जाएगा। जो आगे के मेन नंबर से वो घट जाते हैं और जो सेम सेम रूट है वो तो एज it is common लिखा जाता है। चलिए आगे बात करते हैं। सात रूट दो में से माइनस करना है तीन रूट पाँच। अब यहाँ पर ये जो संख्याएं हैं रूट में ये सेम नहीं है, मतलब इनको घटाया नहीं जा सकता, क्योंकि घटाने के लिए नंबर्स का सेम होना, जो roots में नंबर है उनका सेम होना ज़रूरी है। यहाँ तो रूट में दो है और इधर रूट में पाँच है, यानी अलग-अलग नंबर है, तो यहाँ पर सेम नंबर होने चाहिए थे, तो अब इन्हें घटाना मुश्किल है, तो ये ऐसा का ऐसा ही लिखा जाएगा, यानी सात रूट दो, सात रूट दो माइनस तीन रूट पाँच, तीन रूट पाँच, यही इसका आंसर है, जो कि प्रश्न था वही आंसर बन जाएगा। अगर roots में संख्याएं सेम ना हो तो इनको घटाया नहीं जा सकता, एज it is उसको वैसा का वैसा लिख दिया जाएगा। चलिए अब बात करते हैं दोस्तों, video अगर अच्छा लग रहा हो ना तो लाइक का बटन दबाओ, इससे हमको मोटिवेट फील होता है। आपके लाइक के बटन देखकर हमें लगता है कि हमारी ऑडियंस हमको पसंद करती है, हमें कमेंट करती है, प्यार भरे लाइक करती है, ठीक है, सपोर्ट करती है। दोस्तों अब बात करेंगे अंडर रूट के गुणा के बारे में, और गुणा का रूल कुछ ऐसा है ना कि अगर सेम roots हो, सेम roots हो मतलब कि रूट में सात है और यहाँ पर भी वही सेम है, रूट में सात है, तो इनका गुणा करने पे क्या आएगा पता है, इनका गुणा करने पे सात ही आ जाएगा। यानी रूट सात का रूट सात में करोगे तो जो सात और सात का जोड़ा है, जैसे आप अगर ऐसा करोगे कि रूट में सात गुणा सात है, सात गुणा सात है, तो इनका जो जोड़ा है वो जोड़ा मिल के बाहर हो जाएगा, क्योंकि स्क्वायर है ये, सात गुणा सात क्या हो जाएगा, सात का स्क्वायर हो जाएगा, और स्क्वायर से अंडर रूट कट जाता है, मतलब जो अंदर नंबर बचेगा वो सात ही बचेगा। तो हम इसे डायरेक्ट कॉन्सेप्ट वाइज याद ही कर लेंगे कि रूट में सेम नंबर्स हो तो क्यों ऐसे याद रखें कि इनका जोड़ा बनेगा, फिर जोड़ा स्क्वायर बनेगा, फिर बाहर हो जाएगा। इससे अच्छा सिंपल कि रूट सात का रूट सात में गुणा करो तो कॉमन नंबर सात ही आ जाएगा। रूट तीन का रूट तीन में करोगे तो सिंपल तीन ही बचेगा। रूट पाँच का रूट पाँच में करोगे तो अंदर जो है ना सिर्फ पाँच ही बचेगा। क्यों? क्योंकि ये जो जोड़ा है ना ये सात और सात का ये मैच कर जाएगा, तो ये सिंगल बन के बाहर हो जाएगा। उम्मीद करता हूँ आपको ये वाली बात समझ में आई होगी। कैसे?
कि यार जैसे रूट तीन है, इसका गुणा रूट तीन में करोगे तो तीन ही आएगा। ये याद रखना कि रूट और रूट में सेम नंबर है तो वो जो नंबर अंदर लिखा है वो ही उसका आंसर आएगा। रूट तीन रूट तीन, तो इनका आंसर आएगा संख्या तीन, नॉर्मल नंबर तीन आ जाएगा। ऐसा क्यों होता है, इसका जवाब मैंने आपको दिया कि रूट तीन रूट तीन है तो यहाँ पर क्या होगा, तीन गुणा तीन हो जाएगा रूट में, ठीक है, तीन तिया ये नौ भी लिख सकते हो आप इसको, क्योंकि रूट नौ को बाहर निकालोगे तो तीन ही बनेगा। आइए थोड़ा और इसको वापस बताता हूँ। ये दो जोड़े सेम मिल गए तो ये हो जाएगा क्या, अंडर रूट तीन का स्क्वायर हो जाएगा, क्योंकि ये तीन गुणा तीन था तो तीन का स्क्वायर है, तो स्क्वायर से रूट कट जाएगा तो अंदर क्या बचेगा, केवल तीन ही बचेगा। इसीलिए हम इतना सारा तामझाम नहीं करते, डायरेक्टली ये याद कर लेते हैं कि रूट में सेम नंबर्स का गुणा होगा ना, तो अंदर जो नंबर लिखा है नॉर्मल नंबर वो इसका आंसर होगा। उसी टाइप से रूट सात का रूट सात में किया तो यहाँ पे उन्हीं के अंदर का नंबर जो सात था वो लिखा गया। समझ रहे हो इस बात को? तो यहाँ पर दोनों बातें मैंने आपको बता दी, तो उम्मीद करता हूँ ये वाली चीज़ आपको समझ में आई होगी। चलिए हम इसके आगे के और सवाल सॉल्व करते हैं। इसे मैं थोड़ा सा मिटा देता हूँ क्योंकि हमें यहाँ पर ज़रूरत है स्पेस की। तो चलिए आप आगे देखते हैं। अब यहाँ पर जो अगला सवाल दिया है वो है दो रूट पाँच, इसका गुणा करना है छः रूट पाँच में। तो सबसे पहले हम आगे वाले नंबर्स का गुणा कर देते हैं, यानी दो का छः में, दो छंग बारह, यानी ये इनका गुणा करने पे तो बारह आएगा। यार नॉर्मल नंबर्स का गुणा तो आप आराम से कर दोगे कि दो का छः में गुणा करेंगे, दो छंग की बारह, ठीक है। अब ये वाला कॉन्सेप्ट रूट वाला तो मैंने आपको बता ही दिया है कि ये भी रूट पाँच है और ये भी रूट पाँच है, तो जब भी सेम roots का मल्टीप्लाई होता है तो नॉर्मल नंबर बन जाता है, यानी रूट पाँच का रूट पाँच में होगा तो नॉर्मल नंबर पाँच ही बन जाएगा वो, है ना। अब आगे इन दोनों का गुणा कर लो, बारह पंजे कितना होता है साठ, तो ये इसका आंसर आ जाएगा। समझे? पहले आगे वाले नंबर्स का यानी दो छंग बारह हो गया और फिर रूट पाँच का रूट पाँच में करा तो सिंगल पाँच हो गया और बारह पंजे साठ हमने कर दिया। तो इस तरीके से आपको सॉल्व करना है। अब अगर रूट में नंबर अलग आ जाए तो क्या होगा सर, तो यहाँ पर भी देख लो, आगे वाले नंबर्स का पहले तो गुणा कर देंगे, तीन दूनी ये हो जाएगा छः, और जो रूट में नंबर है ना उन्हें हम गुणा में लिख देंगे कि रूट में सात है और गुणा में रूट में पाँच है, तो इनका आप अंडर रूट में गुणा कर दो तो कितना हो जाएगा, साता पंजे पैंतीस हो जाएगा ये। तो इस तरीके से आपका आंसर आएगा। और अगर इस नंबर को आपको रूट से बाहर निकालना आता है तो आप भाग विधि से या एलसीएम वाले मेथड से इन्हें बाहर भी निकाल सकते हो, बट अभी हमारा आंसर यही आ गया है, ठीक है। तो चलिए आप रूट का गुणा भी सीख गए हो। अब भैया एक चीज़ बची है जो कि है अंडर रूट का भाग, तो अंडर रूट का भाग भी सीख ही लेते हैं। दोस्तों अब बात करते हैं अपन अंडर रूट के भाग के बारे में, यानी roots के नंबर्स को कैसे भाग किया जाए, कैसे डिवाइड किया जाए roots का। तो यहाँ पर हमारे पास सबसे पहला सवाल है रूट दो डिवाइडेड बाय रूट दो। तो इस हम डिवाइड को हम क्या लिख सकते हैं कि भैया रूट दो को जो है ना डिवाइड करना है रूट दो से, है ना। इस डिवाइड को हम इस अपॉन की शक्ल में, यानी इस डिवाइड यानी कि बट्टे की शक्ल में लिख सकते हैं। तो हमने इस डिवाइड को बट्टे के रूप में लिख दिया। अब हमारे लिए काटना आसान हो जाएगा। ये भी रूट दो है, ये भी रूट दो है, तो रूट दो के पहाड़े में रूट दो कितनी बार में, एक बार में कटेगा। मतलब सेम रूट्स हो तो उनको काटने पे क्या आएगा, एक ही आ जाएगा। जैसे रूट तीन को रूट तीन से काटोगे तो कट जाएगा एक बार में, रूट पाँच को रूट पाँच से काटोगे तो वो भी एक बार में कट जाएगा। तो ये बात आपको समझ में आ गई कि सेम रूट्स हो, सेम नंबर्स हो तो वो एक बार में कट जाते हैं। हाँ, दो के पहाड़े में दो भी एक ही बार में कटेगा, रूट दो के पहाड़े में रूट दो भी एक ही बार में कटेगा, तो इसीलिए हमने यहाँ पे काट दिया। ठीक है, सेम नंबर्स हो तो एक ही बार में कट जाते हैं। चलिए अब बात करते हैं थोड़े अलग टाइप के नंबर्स की। यहाँ पर भी रूट्स में सेम नंबर है बट उनके आगे भी कोई ना कोई नंबर लिखे हैं। जैसे चार रूट तीन में हमें भाग लगाना है किससे, दो रूट तीन से, तो इसे भी हम डिवाइड की शक्ल में लिख देते हैं। सबसे पहले चार रूट तीन है तो यहाँ पर लिख दिया चार रूट तीन, डिवाइड करना है यानी बट्टे में लिखना है किसे, दो रूट तीन को, तो हम दो रूट तीन लिख देते हैं। अब आपको ये पता है कि रूट तीन से रूट तीन तो कट ही जाएगा कितनी, एक बार में। जैसे यहाँ ऊपर कटा था ना, देखो रूट दो से रूट दो एक बार में, वैसे ही रूट तीन से रूट तीन भी कटेगा एक ही बार में, क्योंकि सेम सेम नंबर से तो वो कट जाएंगे। अब बाकी बचे चार बटे दो, तो ये भी कट जाएंगे, दो एक कम दो, दो दूनी चार, यानी हमें सब काटा पीटी के बाद क्या मिला, दो बटे एक। क्या मिला, दो बटे एक। इसे आप दो भी बोल सकते हो क्योंकि नीचे बटे में एक का कोई भी मतलब नहीं होता, तो इसे आप आंसर को दो भी बोल सकते हो। तो इस तरीके से आप काटोगे, जो मेन मेन नंबर हैं उनको मेन टेबल से काटोगे और जो रूट वाले नंबर से वो तो रूट से रूट आप कैंसिल कर ही दोगे। चलिए अब थोड़ा आगे बढ़ते हैं। अगर रूट्स में नंबर अलग अलग हो तब क्या होगा सर, तो आइए ना देखते हैं। रूट सात है तो हमने लिख दिया रूट सात, डिवाइड करना है यानी बटे में लिखना है किसे, रूट तीन को, तो रूट तीन लगा दिया। अब यहाँ पर ये दोनों आपस में कटने वाले नहीं हैं, आप बस यहाँ पर एक ही काम कर पाओगे कि बड़ा सा अंडर रूट लोगे, उसमें सात और तीन दोनों को साथ में लिख दोगे, सात बटे तीन, है ना। तो इन दोनों को आप बड़े से रूट में लिख सकते हो। अब ये कटने वाले तो नहीं है, तो यही आपका आंसर हो जाएगा। क्या हो जाएगा, यही आपका आंसर आ जाएगा। तो इस तरीके से आप करते हो रूट का जोड़, रूट का घटाव, रूट का गुणा और रूट का भाग। तो इस तरीके से आप जोड़ घटाव गुणा भाग करते हो रूट वाले नंबर्स का। तो अगर video अगर अच्छा लगा तो वीडियो को एक लाइक कर देना, प्यार भरे कमेंट करना कि आपको ये वीडियो कैसा लगा और आगे आपको बेसिक वीडियोस और चाहिए या नहीं कमेंट में लिख के बताना। और हाँ, आपको और बेसिक वीडियोस देखना है, भिन्न वाले सवाल देखना है तो यहाँ पर क्लिक करना है। यहाँ पर हमने भिन्न के बहुत सारे सवाल करवा रखे हैं। और अगर आपको प्रतिशत वाला सवाल देखना है तो प्रतिशत के सवाल देखने के लिए आप यहाँ इस वीडियो पर क्लिक कर सकते हैं। और सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक करके ही जाना। Thank you so much.